दोस्तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं आपके लिए नहीं नहीं टेक वीडियो जो लाता रहता हूँ टेक्निकल वीडियो यूटूब अपडेट मुबाइल एप्लिकेशन रिविव्यू जैसी लाटेस्ट वीडियो रोजना देखने के लिए आप हमारे चैलर टेक्निकल पुनिया जी को अभी सब्सक्राइब जरूर कर लेएं और साथी बैल आइकन भी दबा देवें ताकि हमारी परते एक नहीं वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रही चलो दोस्तो शुरू करते हैं आज की लाटेस्ट टेक्ट वीडियो दोस्तो क्या आप जानते हैं कि मुबाइल के वोल्यूम बटन से आप बहुत कुछ नया कर सकते हैं आप अपने मुबाइल के वोल्यूम बटन से किसी भी एप्लिकेशन को लोग कर सकते हैं वो भी ऐसा लोग जिसे देखकर हर कोई हैरान रह जाता है दोस्तों आपने मूबाइल के वॉलियूम बटन से या तो आवाज कम ज़ादा की होगी या फिर कोई स्क्रीन सोट लेने है तो वॉलियूम बटन का उप्योग किया होगा लेकिन इस वीडियो में आपको एक जादुई ट्रिक बताऊंगा जिससे आप वोल्यूम बटन से दूसरों को हैरान करने वाला एप लोग लगा सकते हैं इस ट्रिक को समझने के लिए आप इस वीडियो को प्लास तक चुरूर देखें मुबाइल की स्क्रीन पर मैं आपको दिखाता हूँ इस एप लोग की पुरी डिटेल है वो आपको बताता हूँ मुबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं दोस्तों कई बार आपके दोस्त आपका मुबाइल लेकर आपकी गेलरी वर्टसप आदी चेक करते रहते हैं जिसे आप पसंद नहीं करते हैं ऐसे में आप वोल्यूम बटन से उस एप को लोग कर सकते हैं और उसी वोल्यूम बटन जो आपने लोग सेट किया है उस बटन को दबा करके आप अपना एप का लोग का खोल भी सकते हैं इसे आपको download कर open करना है मैंने पहले से download कर रखी अब मैं इसको open करके आपको पूरा process है वो दिखा देता हूँ दोस्तों इसको open करते हैं इस तरह का interface आएगा उसको slide करके set password करना है जैसे अपने set password में यह देखिए 2, 3, 4, 5 इस तरह से लिखा हुआ है थीका दोस्तों तो मैं इसतरह से ये volume button है, volume button से ये देखिए, volume button है इससे मैं मेरा password है, वो set कर देता हूँ दिरसे मैं set कर देता हूँ एक उपर, एक नीचे जैसे मैंने 2 पे select किya और एक उपर कर दिया, एक नीचे कर दिया ये volume button है, देख लिजिए ठीक है एक नीचे कर देता हूँ तो यह देखिए इसमें लिखा होगा enter again to confirm पहले मैंने उपर किया दूसरा मैंने नीचे किया तो यह मेरा password है वो set हो गया आपको यहां पर कोई भी अपना जो child dude का friend वगेरा का जो मतलब नाम वगेरा है वो देदा ताकि आपको ऐसा लगे मतलब कल को जो अगर reset करना पर पासवर तो कुछ प्रोब्लम ना है तो देखिए दो तो यह आपर मारा जैसे कि मैं अपना WhatsApp लोग करके दिखाता हूँ आपको यह मेरा WhatsApp है ठीक है यह ओगया लोग लेकिन अगर आप इसके फोटो सेट करना चाहिए तो उसके लिए आप कस्टम पर क्लिक करेंगे तो आपसे यह फोटो के लिए जो option है वो मांगेगा आपको जैसे मैं पोटो सेट कर देता हूँ इस लोग पे ठीक है अभी मैं आपको दिखाता हूँ मेरा WhatsApp ओपन करके जैसे यह मेरा WhatsApp है यह तो मैंने पहले से कर रखा है ओपन इसको काट करके दुबारा ओपन करके दिखाता हूँ आपको दोस्तो जैसे के मैंने यह लोग सेट कर दिया है मैंने WhatsApp भी मैंप यह जो banking की एप है इस पे शेट कर दिया। जैसे मैं आपको खोल के दिखा ओपन करके दिखाता हूं जैसे मैं वाट्सअप ओपन करता हूं तो इस तरह का मैसेज है मेरे सामने आ जाएगा इस पे वह अगला कहीं पे क्लिक करेगा तो कुछ भी नहीं होगा लेकिन जो वोल्यूम बटन है ब्राबर जहां मैंने वह अपन कर रखिए इस पे ऐगे वाड़ा जो भी क्लिक करेगा तो मान्य नहीं होगा कहीं भी कुछ नहीं होगा तो इसके लिए वह वोल्यूम बटन है एक बार उपर एक बार मतलब जो भी मैंने यह password reset कर मैंने password इस तरह का set कर तक है अगर आप कोई दूसरा password set करना चाहें तो भी कोई problem नहीं है आप वो password set कर सकते हैं तो इस तरह से यह जादू यह जो इसके volume बटन के जादू था वो मैंने आपको बता दिया है इस तरह से आप इसके password हैं वो लगा सकत जाता है कि ऐसा कैसे हो सकता है तो यह photos मैंने अपने WhatsApp का logo है वो download करके अपने अब मैं mobile में बनाई है आप ऐसे हरान करने वाले photo बना करके वह आप अपने इस लोप के set कर सकते हैं अब मैं आपको यह भी बता लेता हूं कि आपको photo crop कैसे करनी है क्रोप करने के लिए आपको यह के वाला नोट वाला जो option है वो खोलना है लोक लगाना है आपको volume पर जो set की है वो वाला ठीक है जैसे मैं आपको इसमें से कोई एप उड़ा लेता हूं जैसे Google Chrome उड़ा लेता हूं Google Chrome में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपको crop करनी ह इमेज को ठीक है किस्टम पर क्लिक करोगे तो आपके सामने गैलरी का option मांगेगा उसमें से आप कोई भी एक photo है वो select करके उसे crop करके इस पर set कर सकते हैं ठीक है दोस्तो इस तरह से आप इस app को use कर सकते हैं ठीक है जिस भी आप app के उपर लोक लगाना चाहिए वो लोक लग सकते हैं ठीक है दोस्तो अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो और यह trick आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को like और share जरूर करना मिलते हैं अगले नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यावाद